मेरी सद्भावना को यदि कोई मेरी कमजोरी समझता है तो आप आपके चैनल के माध्यम से मैं उनको चेतावनी देता हूं कि मेरा धर्म यदि मर्यादा पुरुषोत्तम राम बनना सिखाता है तो मेरा धर्म मुझे परशुराम भी बनना सिखाता है। मेरा धर्म मुझे कर्तव्यनिष्ठ बनाने की अगर प्रेरणा देता है तो मुझे मेरा धर्म धर्म की रक्षा करना भी सिखाता है। धर्मो रक्षति रक्षता। यदि आज मैं धर्म की रक्षा नहीं कर पाऊंगा तो मेरा धर्म किसकी रक्षा करेगा? धर्म समाज की रक्षा कैसे करेगा? यह अभिव्यक्ति की आजादी सिर्फ और सिर्फ सनातन हिंदू धर्म के ऊपर क्यों? कोई आपके ऊपर अटैक पे अटैक किया जा रहा है और आप उसका विरोध भी नहीं कर पा रहे। आपको क्या सिखा दिया कि आपको एक गाल में कोई थप्पड़ मारे तो दूसरा गाल आगे कर दीजिए। क्या ये आज के समय में संभव है? आज के समय में यह संभव है कि कोई आपके ऊपर एक उंगली उठाने की जरूरत करे तो उसका हाथ मोड़ के उसको जवाब दे दीजिए, ताकि दोबारा जो आपके ऊपर आंख उठाकर देखने की जरूरत ना करे। देश में सबको पता है कि बिना मूंछ के दाढ़ी कौन रखता है। अब Manoj Muntashir जी ये कहते फिर रहे हैं कि जी आप लोगों ने एक डेढ़ मिनट का टीजर देख के उसके ऊपर जो है परसेप्शन बनानी शुरू कर दी है, आप जाके फिल्म देखिए तब आपको पता लगेगा। देखिए आप फिल्म देखने जाएंगे, आप पांच सौ रुपए खर्चा करेंगे, इनके पांच सौ करोड़ रुपए पूरे। इनको अपने बेटों का नाम राम नहीं रखना, इनको दूसरे धर्म की लड़कियों से शादी करना है, फिर उनको ला के धर्म परिवर्तन कराना है, पर इनको जो है हिंदू धर्म से रिलेटेड फिल्मों में काम करना है, इनको वहां पे राम भी बनना है, इनको वहां पे रावण भी बनना है।
नमस्कार, मैं हूं ऋषभ अवस्थी, आप देख रहे हैं O News हिंदी। Adipurush का टीजर लॉन्च होते ही जो है विवाद शुरू हो गया और ये कहा जा रहा है कि पूरी तरह से जो रामायण है उसका इस बार इस्लामीकरण दिखाया गया है। Adipurush के अंदर जिस तरीके से हनुमान जी की जो छवि दिखाई गई है वो कहा जा रहा है उनको मौलवी बना दिया गया है और रावण को चमगादड़ पर बैठा है वो दिखाया गया है और खिलजी के जैसा दिख रहा है। इस तरीके के कमेंट्स लगातार लोग कर रहे हैं। इस पूरे मामले पर बात करने के लिए हमारे साथ जुड़े हुए वेद प्रकाश शर्मा जी, जो राजनीतिक विश्लेषक हैं और तमाम मुद्दों पर अपनी बेबाकी से राय रखते हैं। वेद प्रकाश शर्मा जी, O News हिंदी के चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद ऋषभ, आपने बहुत ही महत्वपूर्ण विषय को आज उठाया है और मैं बहुत दिनों से जो है इन विषयों के ऊपर बहुत गहनता से लोगों के साथ चर्चा परिचर्चाओं में भाग लेता हुआ आया हूँ और आज आवश्यकता है कि ये जो बॉलीवुड के माध्यम से हमारे धार्मिक संस्कारों का, हमारे हमारे जो है धार्मिक ग्रंथों का इस्लामिककरण करने की साजिश हो रही है, ये बहुत ही दुखद है। और मुझे उससे भी ज़्यादा दुख इस बात का लग रहा है कि Manoj Muntashir जैसे लोग जिनको अभी कुछ दिन पहले तक देश का युवा बहुत पसंद कर रहा था, उनको आइडलाइज कर रहा था, वो मैंने देखा वो कल चैनलों पर जाकर जो है किस प्रकार से डिफेंड कर रहे हैं। आप मुझको एक बात बताइए, क्या इस फिल्म के माध्यम से इस फिल्म के निर्माता निर्देशक ये बताना चाह रहे हैं कि आज से सात हज़ार दस हज़ार साल पहले श्रीलंका में उन्नत किस्म के नाई पाए जाते थे जो रावण के जो है यहाँ पे मल्टीपल कट वाले हेयर कट बनाते थे, हनुमान जी बिना मूछ वाले और दाढ़ी वाले। आप बताइए, अगर हम उसको खिलजी ना बोलें तो क्या बोलें भाई? मैंने तो हमारे सनातन उसमें किसी ऐसे क्षत्रिय को या किसी ऐसे पुरुष को नहीं देखा जो दाढ़ी रखता है पर मूछ नहीं रखता। देश में सबको पता है कि बिना मूछ के दाढ़ी कौन रखता है। और उसके बाद आप जो है रावण पुष्पक विमान, रावण रामायण काल में जो है पुष्पक विमान की कल्पना की जाती थी कि जो है युद्ध जीतने के बाद भगवान श्री राम जब अयोध्या लौटे तो वो पुष्पक विमान पर लौटे थे। वहां दिखाया जा रहा है कि रावण जो है चमगादड़ के ऊपर बैठकर आ रहा है। अब फिर उसके बाद ये क्या लेम एक्सक्यूजेस दे रहे हैं कि जी उसने त्रिपुंड लगाया है, उसने ये लगाया है। मैं सुन रहा था बहुत चीज़ों को। देखो आज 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 सबसे बड़ी समस्या क्या है ऋषभ, कि जो आपकी उम्र के युवा हैं वो जो है इतने ज़्यादा स्काईफाई हो गए हैं कि उनको स्नैपचैट, इंस्टाग्राम और इससे उनको फुर्सत ही नहीं है। तो उनको पता ही नहीं है कि रामायण काल में क्या हुआ, महाभारत काल में क्या हुआ, हमारे ऐतिहासिक दर्शनों के बारे में नहीं पता है। उस, उसका ना होने का कारण ये है कि जो आज के युग के पेरेंट्स हैं उन लोगों को अपने कामों से फुर्सत नहीं है। उन आज के पेरेंट्स की सिर्फ इतनी सी इच्छा रह गई है कि उनका बच्चा किसी अच्छे इंटरनेशनल स्कूल में पढ़े, उनका बच्चा पटर पटर अंग्रेजी बोले और उनका बच्चा चाहे धर्म को जाने, संस्कृति को जाने चाहे ना जाने, बस उनका बच्चा जो है किसी रियलिटी शो में आ जाए। उसके ऊपर आज के माँ माँ बाप की कोई इच्छा ही नहीं रह गई है। तो जब आज समाज का माहौल, जो जो सहिष्णु लिबरल हिंदू समाज, सनातन समाज का जो टेम्परामेंट ये हो गया है, तो ये जो इस्लामिक एजेंडे लेकर बैठे हुए लोग हैं, इन लोगों को ऑपरेट करना बहुत आसान हो गया है। आप अभी देखिए, अभी हम फिल्मों दर फिल्मों की बात कर रहे हैं कि कैसे पीके के माध्यम से हमारे जो है देवी देवताओं का मजाक उड़ाने की कोशिश की गई। आप सोचिए उस फिल्म के अंदर एक डायलॉग कितने बेशर्मी से आमिर खान बोलते हैं कि मुंह में पान है, हाथ में वो पान का जो है आप कहीं किसी पत्थर पे लगा दीजिए और वहां पे जो है लोग भगवान बोल के पूजने लग जाएंगे। अब आप बताइए, अगर मैं इसी प्रकार की अभी अभिव्यक्ति आपके चैनल के माध्यम से दे दूं तो 24 घंटे से भी कम समय में सर तन से जुदा और धड़ सर से जुदा करने के नारे लगने शुरू हो जाएंगे, फतवा निकल जाएगा।
फतवा निकलेगा आपके,
पर आमिर खान जो खुद हज करने जाते हैं, खुद उम्रा करने जाते हैं और जाके जो है टर्की के खलीफा के सामने लंबलेट हो जाते हैं, वो सत्यमेव जयते फिल्म बनाएंगे और उसके बाद हिंदुओं के धर्म के, हिंदुओं की मान्यताओं के, हिंदुओं के सांस्कृतिक जो मूल्य हैं, मान्यताएं, उनका मजाक बनाएंगे। पर आज अब Manoj Muntashir जी ये कहते फिर रहे हैं कि जी आप लोगों ने एक डेढ़ मिनट का टीजर देख के उसके ऊपर जो है परसेप्शन बनानी शुरू कर दी है, आप जाके फिल्म देखिए तब आपको पता लगेगा। देखिए आप फिल्म देखने जाएंगे, आप 500 रुपये खर्चा करेंगे, इनके 500 करोड़ रुपए पूरे। देखिए ये जो 500 करोड़ रुपए की ये जो Adipurush बनाई गई है ना, जो बॉलीवुड के माध्यम से जो पिछले 60-70 सालों में जो प्रयास किया जा रहा है, ये उसी का एक प्रो मैक्स वर्जन है। अब मैं आपको एक दूसरा उदाहरण देता हूं। अभी सोशल मीडिया पर कुछ दिनों से एक और एक वीडियो, एक फोटो वायरल हो रहा है। अरुण गोविल जी, जिनको रामानंद सागर जी ने रामायण के अंदर भगवान राम के रूप में प्रस्तुत किया, उन्होंने राम को जिया और ऐसे जिया कि आज भी उस रामायण को बने हुए कितने साल हो गए, मेरे ख्याल 40 साल हो गए होंगे, आज भी लोग एयरपोर्ट पे उनके पैरों में पड़ रहे हैं। और जो भगवा गमछा दिया वो अपने बीमार पति के गले में ले जाके डाल रही है कि ये भगवान श्री राम का आशीर्वाद है, शायद इससे आप ठीक हो जाएंगे। देखिए, हमारे जो हिंदू धर्म की मान्यता है उसमें आस्था बहुत बड़ी चीज है। आप सोचिए, हम उस संस्कृति में पैदा हुए हैं जिसमें ये बोला जाता है कि मन चंगा तो कठौती में गंगा, कि एक जो है जूता सीलने वाले व्यक्ति ने जो है उनकी मन की पवित्रता देखिए, जिन्होंने अपनी कठौती में से कंगन निकाल के मीराबाई को दे दिए। तो हम उस संस्कृति के जो है परिचायक हैं, हम उस संस्कृति में पले बड़े लोग हैं। पर आज जिस तेजी से ये विश्व के अंदर डिजिटाइजेशन हो रहा है, जिस तरीके से मॉडर्नाइजेशन हो रहा है, उसी तरीके से हमारी संस्कृति के ऊपर आघात करने के लिए हर कोने से, हर तरीके से, हर एंगल से प्रतिक-, प्रतिकार किया, हमारे ऊपर जो अटैक किया जा रहा है। पर अगर आज हम उसको प्रतिकार करते हैं तो उसके बाद ये बोलेंगे जी ये इस्लामोफोबिया करने की कोशिश। आप बताइए, आज कमल हसन साहब ने कोई एक फिल्म बनाई थी विश्वरूपम करके। अब देश की जनता को पता है कि अभिव्यक्ति की आज़ादी के नारे लगवाने वाले लोगों ने उस फिल्म को रिलीज नहीं होने दिया। भाई, ये अभिव्यक्ति की आज़ादी सिर्फ और सिर्फ सनातन हिंदू धर्म के ऊपर क्यों? आप सोचिए, जब हम बाल्यावस्था में थे तब कृष्णा करके एक जो है भगवान श्री कृष्ण के ऊपर एक जो है सीरियल आया करता था। नीतीश भारद्वाज ने उस कृष्णा को ऐसे जिया, ऐसे उन्होंने उसके अंदर अभिनय किया कि वो जो है एज अ स्टार कैंपेनर जो है चुनावी सभाओं में लेके ले जाए जाया करते थे। उसके बाद वो सांसद भी बने, चुनाव तक लड़े। अब आप सोचिए, आज भगवान, अ, मैं, मैं बहुत सारे सीरियल्स को देखता हूं, पर ये पिछले हम 2-3 साल से एक संघर्ष की भूमिका में हैं कि किस प्रकार से हर तरीके से हमारे ऊपर साहित्यिक जिहाद हो रहा है, हमारे ऊपर सांस्कृतिक जिहाद हो रहा है, हमारे ऊपर लव जिहाद हो रहा है। आप जिहाद के किसी फॉर्मेट को ले लीजिए, आज हमारे ऊपर चौतरफा आक्रमण हो रहा है। परंतु हमारी इग्नोरेंस और, और जो हमारा धर्म से, अपनी संस्कृति से जो अलगाव है, जो अत्यधिक ये जो डिजिटाइजेशन है, जो अत्यधिक सेल्फ ऑब्सेशन है, आज के बच्चों को क्या हो गया है? आज के बच्चों को स्नैपचैट में कितने फॉलोअर हैं, आज के बच्चों को इंस्टाग्राम में कितने फॉलोअर हैं, आज के बच्चों को इसके अलावा कुछ नहीं चाहिए। पर आज के बच्चों को यह नहीं पता कि श्री राम कितने भाई थे। आज के बच्चों को अगर आप पूछेंगे कि युग कितने थे, कौन से युग में कौन से भगवान आए, नहीं पता। परंतु ये जो सबसे बड़ा ये सेक्युलरिज्म का एजेंडा चलाते हैं, ये जो है दिन में पांच वक्त नमाज पढ़ना नहीं भूलते, ये वक्त हज और उम्रा करना नहीं भूलते, ये लोग जो है हलाला को भी समर्थन करेंगे, मुताह को भी समर्थन करेंगे और उसके बाद आपके लिए कार्यक्रम चलाएंगे सत्यमेव जयते, फिर कहेंगे पर्दा प्रथा बहुत बड़ा जो है सामाजिक अभिशाप है, परंतु बुर्का पहनना जो है सबसे बड़ा लिबरलिज्म है। अगर इसके ऊपर आप चर्चा करेंगे तो फिर जो है आपके ऊपर फतवे जारी हो जाएंगे। तो देखिए, ये जो सद्भावना और ये सेक्युलरिज्म है, ये एक तरफा नहीं चलेगा। आज इस देश के अंदर 80% सनातन हिंदू समाज जो इतना लिबरल है, देखिए लिबरल तो हमारा धर्म था, पर हमारे कुछ पूर्वज नेताओं ने हमको इतना ज्यादा कायर बना दिया। आप सोचिए, आज इस 21वीं सदी के इस दौर में आकर कोई आपके ऊपर अटैक पे अटैक किया जा रहा है और आप उसका विरोध भी नहीं कर पा रहे। आपको क्या सिखा दिया कि आपको एक गाल में कोई थप्पड़ मारे तो दूसरा गाल आगे कर दीजिए। क्या ये आज के समय में संभव है? आज के समय में यह संभव है कि कोई आपके ऊपर एक उंगली उठाने की जरूरत करे तो उसका हाथ मोड़ के उसको जवाब दे दीजिए, ताकि दोबारा जो आपके ऊपर आंख उठाकर देखने की जरूरत ना करे। मेरा धर्म मुझे कर्तव्यनिष्ठ बनाने की अगर प्रेरणा देता है तो मुझे मेरा धर्म धर्म की रक्षा करना भी सिखाता है। धर्मो रक्षति रक्षता। यदि आज मैं धर्म की रक्षा नहीं कर पाऊंगा तो मेरा धर्म किसकी रक्षा करेगा? धर्म समाज की रक्षा कैसे करेगा? तो यदि आज अपने धर्म के, अपने संस्कृति के विषय में हम खड़े नहीं होंगे, क्या मेरे देश का कानून सिर्फ एक धर्म विशेष को जो है धार्मिक स्वतंत्रता देता है? क्या मेरे देश का कानून सिर्फ एक वर्ग विशेष को जो है अभिव्यक्ति की आजादी के नाम पर किसी के भी धर्म को स्टीरियोटाइप करने की आजादी देता है? नहीं देता। यदि इस देश का 80% सनातन हिंदू समाज भी यही करने लग गया तो मुझे लगता है कि दूसरे लोगों को जो है यहां पर सर छुपाने की जगह नहीं मिलेगी। परंतु मेरा धर्म यह करना नहीं सिखाता, मेरे संस्कार मुझे यह करना नहीं सिखाते। मेरा धर्म वसुधैव कुटुंबकम की बात करता है, मेरा धर्म सर्वे भवन्तु सुखे न सर्वे संतु निरामया की बात करता है, मेरा धर्म इंक्लूसिवनेस की बात करता है। परंतु मेरी सद्भावना को यदि कोई मेरी कमजोरी समझता है तो आप आपके चैनल के माध्यम से मैं उनको चेतावनी देता हूं कि मेरा धर्म यदि मर्यादा पुरुषोत्तम राम बनना सिखाता है तो मेरा धर्म मुझे परशुराम भी बनना सिखाता है। और आज के युवाओं को मैं आपके चैनल के माध्यम से अनुरोध करूंगा कि भैया आप इंस्टाग्राम भी चलाओ, आप स्नैपचैट भी चलाओ, आप अपने आप को अप टू डेट रखो, परंतु आज आपके धर्म के ऊपर, आज स्टैंड अप कॉमेडी के नाम के नाम पे आपके धर्म को स्टीरियोटाइप किया जा रहा है। आप पांच पांच सौ रुपए की टिकटें देखकर उस स्टैंड अप कॉमेडी में कॉमेडी देखने जाते हैं, आपके भगवान शिव का मजाक बनाया जा रहा है, आपके गणेश भगवान का मजाक बनाया जा रहा है और आप बेशर्मों की तरह हंस रहे हैं। पर जो व्यक्ति मजाक बना रहा है, अगर उसके ऊपर कोई भी इस प्रकार का प्रतिकार होता है तो फिर वो जो है, मैं मुसलमान हूं, इसीलिए मुझे टारगेट किया जा रहा है इस प्रकार से।
गरबा पंडाल में मार रहे हो आप लोग।
एग्जैक्टली। अरे आप बताइए, आपको गरबा पांडाल में आना है ना, तो आप अपनी बहन बेटियों को भी लेकर आइए। आप सामाजिक, आप गंगा जमुनी तहजीब, अभी मैं टीवी चैनल पर देख रहा था, एक मौलाना कह रहे थे कि जी पिछले आठ साल में देश का माहौल खराब हो गया। मैं तो मौलाना साहब से अनुरोध करूंगा, आप आइए गंगा, देखिए मेरा धर्म तो सारे धर्म का सम्मान करना सिखाता है। जब आपको इतना ही गरबा करने की आग लग रही है तो आप अपने परिवार वालों को भी लेके आओ, आप अपने पूरे परिवार सहित आओ, आपका स्वागत होगा। परंतु नहीं, वहां पे नकली नाम हाथ में कलावा बांध के आएंगे और जो है आकर, क्योंकि उनका टारगेट क्या है? उनका टारगेट सिर्फ एंटरटेनमेंट है, उनका टारगेट छेड़खानी है, उनका टारगेट उससे भी आगे है। परंतु जब पकड़े जाएंगे तो फिर उसके बाद जो है कानून की आड़ में छुपने की कोशिश करेंगे। उसके बाद जी जी हम तो अल्पसंख्यक, अरे भाई एक बात बताओ, जब तुम्हारे धार्मिक आयोजन होते हैं, तुम्हारे धार्मिक आयोजन में तो कोई इंटरफेयर करने नहीं जाता। गंगा जमुनी तहजीब, ये एक कौन सी गंगा जमुनी तहजीब? गंगा भी हमारी, जमुना भी हमारी, कौन सी गंगा जमुनी तहजीब भाई? आज इस प्रकार से इस देश के अंदर फॉल्स नैरेटिव क्रिएट किए जा रहे हैं। पर आज के युवाओं को आवश्यकता है कि अपने धर्म का स्वाध्याय करें। भगवान राम ने मर्यादा पुरुषोत्तम होना सिखाया, भगवान कृष्ण ने जो योगी राज भगवान कृष्ण के नाम से मशहूर थे, उन्होंने जो है धर्म धर्म के लिए जो है अग्रिम पंक्ति में खड़ा होना सिखाया। जो अर्जुन कायरता को प्राप्त कर चुका था उसका उत्साहवर्धन किया, उसको जो है कुरुक्षेत्र के मैदान में उसको आत्मा का ज्ञान दिया, उसको अध्यात्म ज्ञान दिया और उसको जो है लड़ने के लिए, धर्म के लिए लड़ने के लिए प्रेरित किया। आज आप डेढ़ लाख का मोबाइल तो चला लेंगे, पर जब एक मॉब उठ के आएगा तो आपकी सुरक्षा कौन करेगा? आपकी सुरक्षा आप स्वयं करेंगे कि आप वेट करेंगे कि जी बगल वाले पुलिस थाने से कोई आएगा? आप सोचिए, आज देश के अंदर जो लोग माहौल खराब करने की बात करते हैं, जो लोग इस बात की दुहाई देते हैं कि ये हिंदुस्तान किसी के बाप का थोड़ी है, अगर आपके भी बाप का है उतना ही है तो अपने बाप की संपत्ति को कोई आग नहीं लगाता है, अपने बाप की संपत्ति को कोई तोड़फोड़ नहीं करता है, अपने बाप की संपत्ति को संरक्षित किया जाता है, उसको और सुंदर बनाया जाता है, उसको और वैभवशाली बनाया जाता है। परंतु ये जो एक तरफा सेक्युलरिज्म चल रहा है ना, और, और इस प्रकार का जो एक अघोषित युद्ध देश के ऊपर थोपा जा रहा है, इसके, इसको समझना जरूरी है और इससे, इससे बचने के लिए, इस प्रकार की अनवांटेड सिचुएशन से बचने के लिए देश के युवाओं को जागरूक होना जरूरी है।
अगर हम वापस आकर के रावण के किरदार पे बात करें तो रावण के विषय में कहा जाता है कि भले ही वो नेगेटिव किरदार था, पर बाकी जो उसकी चीज़ें थीं, कम से कम उनके साथ किरदार के जो कलाकार है उसको ध्यान रखना चाहिए निभाते समय, जिस तरीके का चमगादड़ में बिठा करके उसको दिखाया गया। और खिलजी, खिलजी खास करके जो कहा जा रहा है, क्यों उसको कोई खिलजी ना कहे, कोई ऐसी वजह दिखती है?
आप एक बात सोचिए, जिस देश में बाबर और तैमूर को सेलिब्रेट किया जा रहा है, रणवीर सिंह ने रोल किया और देश की युवतियां जो है उसके फोटो को इंस्टाग्राम में शेयर कर रही हैं और कह रही हैं कि वाह he look so hot, he look so handsome. इसका मतलब आप समझते हैं कि आपके ऊपर एक कल्चरल, आपके ऊपर एक वैचारिक अतिक्रमण हो चुका है। क्यों?
आज आपके देश की एक हीरोइन जिसको आप सेलिब्रेट कर रहे हैं, जिसको आप महिला सशक्तिकरण का बहुत बड़ा जो है प्रारूप कह रहे हैं, वो अपने बेटे का नाम तैमूर रखती हैं और उसके बाद बड़े चौड़े में आके कहती हैं कि तैमूर वाज अ वॉरियर। क्या करीना कपूर खान जी ने तैमूर का इतिहास नहीं पढ़ा और ना ही आज के देश के युवाओं ने पढ़ा? तो अगर तैमूर के इतिहास का 10 परसेंट पंद्रह परसेंट भी अध्ययन कर लिया जाए तो तैमूर के नाम से घिन आनी शुरू हो जाएगी। जो लोग आज रणबीर कपूर की डीपी लगा के वाह ही लुक सो हॉट बोल रहे हैं, अगर वो बाबर की हिस्ट्री को जरा सा पढ़ लें तो उनकी रूह कांप जाएगी। परंतु दुखद विषय यह है कि मेरे देश में ना बाबर पढ़ाया जा रहा है, ना तैमूर पढ़ाया जा रहा है, फिल्मों के माध्यम से अतिक्रमण किया जा रहा है। आपकी संस्कृति को, आपके इतिहास को, आपके गौरवशाली इतिहास को धूमिल किया जा रहा है। और आज आज रामायण को अटैक किया जा रहा है, कल भगवान कृष्ण के ऊपर ये लोग जो है अनाप शनाप फब्तियां कसने लगेंगे। तो अगर आज इस शुरुआती दौर में यदि इसका विरोध नहीं किया गया, इसका प्रतिकार नहीं किया गया, नहीं तो ये तो बाजार बना हुआ है साहब, जिसको आप आज राष्ट्रवादी कह के पूज रहे हैं, क्या पता वो दो करोड़ रुपए में बिक चुका हो, वो आके नई थॉट प्रोसेस के साथ जो है कुछ भी चीज़ डिफेंड करता हुआ नजर आएगा। तो ये बॉलीवुड एक इंडस्ट्री है, इनको ना इमोशन से लेना है, ना इनको कल्चर से लेना है, ना इनको संस्कृति से लेना है, इनको सिर्फ पैसा बनाना है और पैसा आपकी कॉस्ट पे बनाना है। और उसके बाद जब ये पैसा बना लेंगे तो फिर उसके बाद ये हर विचार आपके ऊपर थोपते जाएंगे और आप उन थोपे हुए विचारों के तले दब जाएंगे। क्यों? क्योंकि आज समाज में सत्संग नहीं हो रहा है, आज समाज में धार्मिक स्वाध्याय नहीं हो रहा है। जो हमारे घरों में दैनिक संध्या हवन पूजन की विधि थी वो धीरे धीरे लोप हो रही है। आज त्योहारों का बाजारीकरण हो गया है। आप सोचिए हम किस प्रकार के कल्चर में आगे बढ़ते जा रहे हैं। आज एक तरफ आप रशिया में जाएंगे तो रशिया की गली गली में आपको जो है लोग साड़ी पहने हुए, धोती पहने हुए, तिलक लगाए हुए, हाथ में गले में तुलसी की माला लगाए हुए, हरे रामा हरे कृष्णा कहते हुए दिख जाएंगे। परंतु आप, आप अपने घर में भगवान की पूजा नहीं करेंगे, आज आप घर में दिया नहीं जलाएंगे और आप आपने सिर्फ और सिर्फ त्योहारों को आपने एक एंटरटेनमेंट का जो है एक छुट्टी का दिन बना के रख दिया है। ये कमी हमारी है, क्योंकि यदि हम इकट्ठे होंगे, यदि हम संगठित होंगे, हम अपने धर्म के, अपने समाज के प्रति, अपने इतिहास के प्रति जागरूक होंगे, तो किसी की हिम्मत नहीं है कि कोई दोबारा Adipurush जैसी कोई दोबारा फिल्म बनाने की जरूरत करे। यदि आज, आज इस फिल्म का प्रतिकार नहीं किया गया, आज, आज देखिए राम कदम ने बोला, आज जो माँ सीता बनी थी दीपिका चिखलिया जी, उन्होंने बोला आज ये आवाज देश की आवाज बननी चाहिए। आज Adipurush के नाम से आप सोचिए, आप बॉलीवुड की फिल्में उठा लीजिए, आज ये लोग कितनी कितनी शातिराना तरीके से गाना बना देते हैं, Radha is so sexy, Radha is so फलाना, राधा इज सो ढिकना। और इसी प्रकार से स्लोली स्लोली ये जो है आपके कोई भी पूज्य हो उनको, उनके कैरेक्टर को ऐसा प्रदूषित कर रहे हैं कि आपको उसकी आदत लग जाए, क्योंकि आप तो लिबरल हैं, आपको तो पढ़ाया गया है कि कोई एक थप्पड़ मारे तो दूसरा गाल आगे कर लीजिए, और आपको भी मजा आ रहा है। क्योंकि आप सोचिए, क्या इसका प्रतिकार नहीं होना चाहिए था? आज फिल्मों में पीछे मां देवी की मूर्ति लगा के आगे जो है पूरा एक रोमांटिक सीन फिल्मा दिया जाता है। आज एक Ram leela करके फिल्म आई थी और उसके ऊपर जो है Ram leela करके एक, अब उसके ऊपर डिबेट होगी तो फिर बोलेंगे जी ये तो हमारे जो है अभिव्यक्ति की आज़ादी है और ये जो है कला का एक प्रस्तुतिकरण है, आप तो हर चीज़ पे धर्म। मैं कहता हूँ कि भैया आप जरा इस्लामिक लोगों के ऊपर भी कुछ करके देख लीजिए, अगर आपको इतनी अभिव्यक्ति की आज़ादी का शौक है। देखा ना आपने चार्ली हेब्दो में क्या हुआ, एक भाई साहब ने सिर्फ कार्टून बनाया था, उसकी गर्दनें उतार दी। और क्रिश्चियन के ऊपर बना के देख लीजिए, किसी तीसरे धर्म के ऊपर बना के देख लीजिए। आप फिल्में बनाते हैं, आपकी फिल्में रिलीज नहीं होती हैं। तो आज सबसे बड़ा सवाल है कि ये जिम्मेदारी सिर्फ हमारी आपकी नहीं है, ये जिम्मेदारी सेंसर बोर्ड की भी है। अरे सेंसर बोर्ड वाले लोग क्या भांग खा के सोते हैं? उनको समझ नहीं आता है क्या कि ये क्या हो रहा है? क्या इससे धार्मिक सेंटिमेंट हिट नहीं होते? आप बताइए, रावण बना दिया, मतलब थ्री डी एनिमेशन जैसा रावण बना दिया, उसके यहां से बाल कटे हुए, यहां से यहां से बाल कटे हुए, भाई ये कैसा रावण है? और उसके बाद लोग आके डिफेंड कर रहे हैं कि ये जो समय काल काल और परिस्थिति के अनुसार हमने जो है इसका चेंज किया।
इसके डायरेक्टर जो है वो भी ये कह रहे हैं कि ये थ्री में नहीं है, सिर्फ आप लोग फ़ोन स्क्रीन पर देख रहे हैं इसलिए सब बोल रहे हैं, थ्री में देखेंगे तो ऐसा कुछ नहीं है, बाकी और बहुत अच्छा दिख जाएगा। क्या ये सिर्फ लोगों को मूर्ख बनाने की कोशिश नहीं है?
यस, देखिए ये लोग ये लोग लिटरली लोगों को मूर्ख बना रहे हैं और ये सोचते हैं कि जैसे और लोगों और खान ब्रदर्स की फिल्में चलती हैं तो इस प्रकार से हम निकल जाएंगे, पर जनता मन बना के बैठी है, जनता ईंट का जवाब पत्थर से देगी। अगर इस फिल्म को बैन नहीं कराया तो मैं बता रहा हूं इस इंडस्ट्री के अंदर और दस लोग इकट्ठे हो जाएंगे और उसके बाद जो वो आपके ऊपर इसी प्रकार के शोध करेंगे। आपके बच्चे धर्म से विक्षिप्त हो रहे हैं, उनको और विक्षिप्त बना दिया जाएगा। और आने वाली जनरेशन में मैं आज दावे से आपको कहता हूं, आज के टीनेजर से या बीस, बाईस, पच्चीस साल के युवा से पूछ लीजिए ना, उसको अमावस का पता, ना पूर्णिमा का पता, ना श्राद्ध का पता, उसको यह तक नहीं पता कि दशहरा क्यों मनाया जाता है, दिवाली क्यों मनाई जाती है, होली का महत्व क्या है। और ऐसी फिल्में आप ले जाके दिखाएंगे तो धीरे धीरे वो धर्म विमुख हो जाएगा। आज आपका बच्चा चौड़े में आके कहेगा I am atheist.
मुकेश खन्ना जी ने जो बात कही वो यही कही कि मतलब ये सिर्फ रामायण की बात नहीं है, ये संस्कृति जो है, हिंदुस्तान की संस्कृति जो है उसको तोड़ने की कोशिश है। आप भी उनकी बात से सहमत हैं?
ये मैं 100% उनके साथ सहमत हूँ। देखिए, इंडस्ट्री के अंदर अभी भी कुछ लोग जिंदा हैं जिनके अंदर आत्मा है, जिनके अंदर ज़मीर है, जिनके अंदर धर्म के लिए, संस्कृति के लिए प्यार है। मैं बार-बार एक बात को दोहराता हूं कि सिनेमा का मतलब आपकी कल्चर को, आपके धर्म को, आपके संस्कृति को, जिसके ऊपर आप गर्व कर सकें, उसको पूरे विश्व तक पहुंचाना है। नग्नता सिनेमा नहीं हो सकता, अश्लीलता सिनेमा नहीं हो सकता। हॉलीवुड कर रहा है वो काम, क्योंकि उनका कल्चर उस चीज को, अ, जो है उनके यहाँ वो चीज एक्सेप्टेबल है तो वो चलता है।
आप लोग जो यहाँ पर आज जो डिफेंड कर रहे हैं लोग या जिस पर लोग सवाल उठा रहे हैं वो सिर्फ इसलिए है क्योंकि किरदारों को इस तरीके दिखाया गया, या जो लोग कुछ कह रहे हैं कि सिर्फ इसलिए बाइकआउट हो रहा है क्योंकि Saif Ali Khan है, Saif Ali Khan है इसलिए आपको दिक्कत है, आमिर खान है इसलिए दिक्कत है, जानबूझ करके उनको टारगेट कर रहे हैं।
देखिए, हमें ना Saif Ali Khan से दिक्कत है, ना हमें आमिर खान से दिक्कत है, ना शाहरुख खान से दिक्कत है। एक बात बताइए, अगर हम लोगों को आमिर खान, शाहरुख खान, सलमान खान से दिक्कत होती तो आज ये इतने बड़े सुपरस्टार होते क्या? देश की जनता कहती कि भाई हम 80% हिंदू हैं, सिर्फ हिंदू, अ, को ही सेलिब्रेट करेंगे। देखिए, हमारा कल्चर, मैंने बार-बार यही कहा ना, हम लोग बियॉन्ड कास्ट, क्रीड, रिलीजन, क्योंकि एंटरटेनमेंट या, अ, जो है, अ, कला का कोई धर्म नहीं होता है, परंतु कला यदि किसी धर्म विशेष को टारगेट करके फिल्में बनाएगा, अभिव्यक्ति देगा, तो उसको जो है मंजूरी नहीं दी जा सकती। हो सकता है इस देश का सेंसर बोर्ड जो है भांग खा के सोया हो, पर देश की जनता को उठना पड़ेगा। आज आपके ऊपर Adipurush थोपी गई है, कल तमाम ऐसी फिल्में बनाई जाएंगी जो आपके लोगों को स्टीरियोटाइप किया जाएगा।
इस बार लोग कह रहे हैं कि बाइकआउट नहीं, क्योंकि बाइकआउट कर करके थक चुके हैं, इस बार बैन होना चाहिए। आप भी ऐसे ही मान,
अरे बैन, मैं तो कह रहा हूं इनके पूरे कंटेंट में आग लगा देनी चाहिए कि दोबारा जो है उसका कोई अवशेष ना बचे, कि कोई ऐसी हिमाकत ना करे कि इस प्रकार की जो, जो है अभिव्यक्ति कोई लेकर आए।
ये टीजर भी वापस लेना चाहिए।
वापस मैं कह रहा हूं उसको डिस्ट्रॉय कर देना चाहिए। जो टोटल अगर इनका कंटेंट है और ये यदि हमारी धार्मिक आस्थाओं के खिलाफ है, हमारी धार्मिक मान्यताओं के, हमारे मूल्यों के खिलाफ है, तो इसको डिस्ट्रॉय कर देना चाहिए। बैन तो छोड़िए आप, बैन करके क्या करेंगे, कंटेंट तो पड़ा रहेगा, फिर ले जाके ओटीटी में डाल देंगे, यूट्यूब में डाल देंगे, ओपन मार्केट में डाल देंगे, उठा लो आप वहां से, उसके बाद उसको पेनिट्रेट करते रहेंगे धीरे धीरे। इसको डिस्ट्रॉय, कंप्लीट डिस्ट्रॉय। यदि ये इस प्रकार, देखिए ये एक बहुत सोची समझी साजिश है, ये, ये कोई अनजान में नहीं बनाई। आप बताइए, हनुमान जी, हनुमान जी, हनु, यदि आप हनुमान चालीसा पढ़ेंगे तो उसमें हनुमान जी के व्यक्तित्व का विश्लेषण है, उसमें बताया गया है कि हनुमान जी का वर्ण क्या है, हनुमान जी कैसे हैं, और वहां हनुमान जी, हनुमान जी एक मौलवी की तरह दिखा दिया, बिना मूंछ वाला, दाढ़ी वाला हनुमान जी। आप बताइए दिखाना क्या चाह रहे हैं भाई आप?
तो ये एक बहुत बड़ा हमारी संस्कृति के ऊपर, कल्चर के ऊपर आघात है और इससे बचना होगा।
एक लास्ट में आपसे सवाल जानना चाहता हूँ कि आपने उत्तर प्रदेश की जो धरती है उसमें भी काफ़ी चीज़ें लगभग ऑब्जर्व करते हैं और नेपाल से रिलेटेड भी इंटरव्यूज हम आपके देखते रहते हैं, तो दोनों ही अगर देश में बात करें, चाहे देश भारत देश की बात करें, खास करके उत्तर प्रदेश जो राज्य है वहाँ से आपने करीबी से देखा और नेपाल में भी देखा हुआ है, तो यहाँ के जो लोग हैं उनके अंदर कहा जाता है भारत के अंदर नेपाल के अंदर के लोगों के अंदर राम के लिए खास करके रामायण के लिए बहुत आस्था है, ऐसे में क्या उनके साथ खिलवाड़ होगा? तो क्या इन लोगों की भावनाएं नहीं भड़केंगी? क्या इनके लिए बारे में कोई नहीं सोचता, इनके बारे में कोई ख्याल नहीं रखा जाता?
देखिए, नेपाल को जब भी नेपाल की बात होती है तो नेपाल को हमेशा विश्व का इकलौता हिंदू राष्ट्र के रूप में लोग देखते हैं। बेशक संवैधानिक प्रक्रिया में अब जो है नेपाल एक धार्मिक स्वतंत्रता या धर्मनिरपेक्ष देश हो गया हो, फिर भी वहाँ के लोगों के मन में जो है नेपाल को एक हिंदू राष्ट्र के रूप में ही एक मान्यता है और भगवान श्री राम की ससुराल है जनकपुर धाम में। तो जो एक भारत नेपाल का एक सांस्कृतिक आध्यात्मिक संबंध है, निश्चित रूप से यदि यहाँ के सेंटिमेंट हर्ट होते हैं तो नेपाल में भी उतने ही उससे ज़्यादा जो है सेंटिमेंट हर्ट होते हैं। नेपाल के अंदर विजयदशमी का पर्व जो है इतना ज़ोरों शोरों से मनाया जाता है कि अगले पाँच दिन तक जो है नौ नौ दिन नवमी तक, दशमी और अब पाँच दिन तक जो है बहुत उत्साह के साथ और बहुत ज़्यादा वाइब्रेंसी के साथ दशहरा को मनाया जाता है। वहाँ पर विजयदशमी को जो है बड़ों से आशीर्वाद लेने के पर्व के रूप में मनाया जाता है। तो निश्चित रूप में यदि इस प्रकार से फिल्मों के माध्यम से आप सोचिए, नेपाल के अंदर हिंदी फिल्में जो है बहुत प्रमुखता से दिखाई जाती हैं, यदि फिल्मों के माध्यम से इस प्रकार का एक एजेंडा चलाया जाता है तो नेपाल में भी उसका विरोध होना लाजमी है और वहाँ से होता रहा है।
Manoj Muntashir के लिए एक कमेंट चाहूँगा। Manoj Muntashir ने कहा कि रावण चाहे वो खिलजी के जैसा दिखे या चमगादड़ पे बैठ के भी आए, रावण तो बुरा ही था, तो उसमें फिर बुराई क्या है? आप लोगों को क्यों मतलब इतना क्यों मतलब बोल रहे हैं?
देखिए, Manoj Muntashir को आपके चैनल के माध्यम से मेरा एक ही सुझाव है। देखिए, आपको देश की जनता एक बहुत ही इंस्पायरिंग आइडल के रूप में देखती थी, देखती है, पर आप डिफेंड करने के चक्कर में, बिजनेस के चक्कर में आप इस इस प्रकार अगर अंध बात करेंगे तो देश की जनता आपका भी विरोध करेगी और प्रचुर विरोध करेगी। हो सकता है आपके विचार बहुत अच्छे हों, इसका मतलब ये नहीं कि हर विषय में जो है आपके विचार अच्छे होंगे। तो मैं आपसे अनुरोध करूंगा, ये एक बहुत ही सेंटिमेंटल इशू है, ये धार्मिक धार्मिक और सांस्कृतिक विषय का मामला है। अगर आप इस प्रकार से डिफेंड करेंगे तो जनता आपका प्रचुर विरोध करेगी।
Saif Ali Khan ने कहा था एक इंटरव्यू के दौरान कि मैं अपने बेटे का नाम कभी राम नहीं रख सकता हूँ, क्या कहेंगे?
देखिए, इनको इनको अपने बेटों का नाम राम नहीं रखना, इनको अपने बच्चों का नाम या अपने घर में जो है हिंदू मान्यताओं से रिलेटेड किसी चीज़ को नहीं रखना, इन्हों, इनको दूसरे धर्म की लड़कियों से शादी करना है, फिर उनको ला के धर्म परिवर्तन कराना है, पर इनको जो है हिंदू धर्म से रिलेटेड फिल्मों में काम करना है, इनको वहाँ पे राम भी बनना है, इनको वहाँ पे रावण भी बनना है। तो ये ये इन लोगों का दोहरा चरित्र देश की जनता देख चुकी है, समझ चुकी है और देश की जनता इनका जो है माकूल जवाब दे रही है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्कार।
लगातार वेद शर्मा जी से बात करने की कोशिश कर रहे थे, इनका यही कहना है कि इस बार इस फिल्म का और इस तरीके की फिल्म जो सांस्कृतिक जिहाद को बढ़ावा देती हो उसका सिर्फ बाइकॉट नहीं होगा बल्कि बैन लगेगी और इस तरीके का कंटेंट जो भी है उसको डिस्ट्रॉय किया जाए और सेंसर बोर्ड जो है वो जागरूक बने और इस तरीके की फिल्मों को टीजर को आने से पहले ही रोका जाए। आप देखते रहिए O News हिंदी। धन्यवाद, जय हिंद।